अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास हैदर और आप देख रहे हैं Haider tv. दोस्तों, पैसे की वैल्यू तो हम सब जानते हैं, आजकल तो पैसे के बगैर कुछ भी करना मुमकिन नहीं है। वैसे तो दुनिया में हर मुल्क अपनी currency इस्तेमाल करता है, लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको दुनिया की सबसे स्ट्रॉन्ग और वैल्यूएबल Currencies के बारे में बताने जा रहा हूं। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। जॉर्डेनियन दिनार। दोस्तों, ये currency जॉर्डन मुल्क के अंदर यूज की जाती है। इसे 1950 से जॉर्डन की ऑफिशियल currency डिक्लेयर किया गया था। इससे पहले जॉर्डन मुल्क के अंदर फलस्तीनियन पाउंड यूज किया जाता था। इसकी शॉर्ट फॉर्म GOD है। ये दुनिया की सबसे वैल्यूएबल Currencies में से एक है। इस currency के स्ट्रॉन्ग होने की मेन रीजन ये है कि जॉर्डन ने अपने मुल्क की currency को डॉलर्स के साथ फिक्स किया हुआ है, इसीलिए इसकी वैल्यू भी डॉलर से ज्यादा है। जॉर्डेनियन दिनार में सबसे बड़ा नोट 50 का होता है। आप बिलीव नहीं करेंगे कि अगर आपके पास 6000 दिनार मौजूद हों तो आप जॉर्डन में आसानी से एक मर्सिडीज कार खरीद सकते हैं। कुवैती दिनार। दोस्तों, कुवैती दिनार को दुनिया की सबसे स्ट्रॉन्ग currency माना जाता है। इसका आगाज 1960 में हुआ था। उस वक्त एक दिनार 100 डॉलर के बराबर होता था। वेल, कुवैत की इकोनॉमी इतनी स्ट्रॉन्ग इसलिए है क्योंकि इनके पास दुनिया का ज्यादातर क्रूड ऑयल मौजूद है। ये मुल्क पूरी दुनिया को क्रूड ऑयल एक्सपोर्ट करता है। आप बिलीव नहीं करेंगे कि कुवैती currency में 20 दिनार से बड़ा नोट है ही नहीं। अगर आपके पास कुवैत के 100 दिनार मौजूद हैं तो ये pakistan के तकरीबन 1 लाख रुपए के बराबर होते हैं। मोरओवर, अगर आप कुवैत में आईफोन 14 मैक्स खरीदना चाहते हैं तो आप सिर्फ 200 दिनार में ब्रांड न्यू आईफोन 14 खरीद सकते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि वहां के सिर्फ 500 दिनार में आपको एक कार भी मिल जाएगी। ये रियली अनबिलीवेबल है। ओमानी रियाल। दोस्तों, ये ओमान की currency है। इसे 1970 में इस्टेब्लिश किया गया था और उस वक्त ओमानी रियाल को सईदी रियाल कहा जाता था क्योंकि इसका नाम ओमान के बादशाह के नाम पर रखा गया था जिनका नाम अबू सईदी था। फिर बाद में इसे चेंज करके ओमानी रियाल कर दिया गया था। उस वक्त इसकी वैल्यू ब्रिटिश पाउंड के बराबर होती थी। वेल, ओमानी रियाल दुनिया की सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट Currencies में से एक है और इस मुल्क की currency वैल्यूएबल होने की मेन रीजन ये है कि ओमान दुनिया के सबसे मेन ऑयल प्रोड्यूसर्स में से एक है। आप बिलीव नहीं करेंगे कि ओमान में आप सिर्फ 200 रियाल खर्च करके आईफोन 14 मैक्स ब्रांड न्यू खरीद सकते हैं। एनीवे, ओमान के 100 रियाल पाकिस्तानी 74,000 रुपए से ज्यादा बनते हैं। बहरीनियन दिनार। दोस्तों, बहरीनियन दिनार को एज ए currency 1965 में इंट्रोड्यूस किया गया था और इस वक्त बहरीनियन दिनार दुनिया की सेकंड मोस्ट वैल्यूएबल currency है। इसका सिंबल BHD है। बहरीनियन दिनार के स्ट्रॉन्ग होने की रीजन ये है कि इस currency को डॉलर्स के साथ फिक्स किया गया है। आप बिलीव नहीं करेंगे कि अगर आपके पास बहरीन के सिर्फ 500 दिनार हो तो आप अच्छे से अच्छे गाड़ी खरीद सकते हैं और इसके अलावा आप चंद हजार रुपए खर्च करके एक पर्सनल घर भी ले सकते हैं। अगर इस currency को pakistani currency में कन्वर्ट किया जाए तो बहरीन के 100 दिनार 75,000 रुपए से ज्यादा बनते हैं।
केमन आइलैंड डॉलर। दोस्तों, इस currency को केमन आइलैंड के अंदर यूज किया जाता है। केमन आइलैंड एक छोटा सा जजीरा है जिसमें सिर्फ अट्ठासठ हजार लोग रहते हैं। इसकी currency इतनी वैल्यूएबल है कि इसे दुनिया की छठी स्ट्रॉन्गेस्ट currency माना जाता है। इस currency को 1922 में इंट्रोड्यूस किया गया था और इसे KYD में प्रेजेंट किया जाता है। केमन डॉलर्स में एक से लेकर सौ तक के नोट्स प्रिंट किए जाते हैं। आप बिलीव नहीं करेंगे कि केमन आइलैंड एक ऐसा मुल्क है, इसमें ना तो कोई इनकम टैक्स है और ना ही विद होल्डिंग टैक्स। इस आइलैंड के टैक्स से पाक होने की वजह यह है कि ये खुराक समेत ज़रूरत ज़िंदगी की तकरीबन तमाम चीज़ें खुद ही प्रोड्यूस करते हैं, इसलिए यहाँ किसी चीज़ के ऊपर टैक्स नहीं लगाया जाता। वेल, अगर आप 100 केमन डॉलर्स को पाकिस्तानी रुपीस में कन्वर्ट करते हैं तो ये चौंतीस हजार रुपये बनते हैं। बहामियन डॉलर। दोस्तों, बहामियन डॉलर को इस वक्त दुनिया की सबसे स्ट्रॉन्ग Currencies में से एक माना जाता है। ये बहामस कंट्री की currency है। बहामस बेसिकली एक आइलैंड है जिसकी पॉपुलेशन सिर्फ चार लाख सात हजार लोगों पर मुश्तमिल है। बहामस की इकोनॉमी का इन्हिसार टूरिज्म और ऑफशोर बैंकिंग पर मुश्तमिल है। ये कैरेबियन का सबसे रिच कंट्री है। वेल, इसकी currency के साइन में डॉलर से पहले बी लगाया जाता है ताकि इसे यूएस डॉलर से डिफरेंट बनाया जा सके। ये currency 1960 में स्टार्ट हुई थी और बहामस दुनिया का वो पहला मुल्क था जिसने अपनी currency को डिजिटल currency में कन्वर्ट किया था। इनका सबसे बड़ा नोट 100 डॉलर का होता है। अगर बहामस के 100 डॉलर्स को पाकिस्तानी रुपीस में कन्वर्ट किया जाए तो ये अट्ठाईस हजार तीन सौ पचास रुपए बनते हैं। स्विस फ्रैंक। दोस्तों, स्विस फ्रैंक स्विट्जरलैंड की currency है। स्विट्जरलैंड दुनिया के सबसे खूबसूरत ममालिक में से एक है। इसकी currency सन 1850 में इस्टेब्लिश की गई थी और ये इस वक्त दुनिया की सबसे स्ट्रॉन्ग और स्टेबल Currencies में से एक है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि स्विस फ्रैंक को दुनिया की आठवीं टॉप ट्रेंडिंग currency माना जाता है। इस currency का सैंपल CHF है। असल में स्विट्जरलैंड की currency इतनी स्ट्रॉन्ग इसलिए है क्योंकि इस मुल्क के पास बेतहाशा गोल्ड रिजर्व होने के साथ साथ बॉन्ड्स और दूसरे फाइनेंशियल एसेट्स मौजूद हैं। CHF currency में 10 से लेकर 1000 तक के नोट्स प्रिंट किए जाते हैं और इसके कॉइन्स को स्विस मिंट कहा जाता है। अगर पाकिस्तानी रुपीस में देखा जाए तो स्विट्जरलैंड की 100 CHF हमारे मुल्क के इकतीस हजार आठ सौ रुपए बनते हैं। अमेरिकन डॉलर्स। दोस्तों, अगर यूएस डॉलर्स की बात की जाए तो ये दुनिया में सबसे ज्यादा यूज होने वाली currency है। यूएस डॉलर्स अमेरिका की currency है और इसे सन सत्रह सौ बानवे में इस्टेब्लिश किया गया था। इस currency को वर्ल्ड इकोनॉमिक इंजन माना जाता है। यूएस डॉलर दुनिया की वो वाहिद currency है जिसे पूरी दुनिया में यूज और एक्सेप्ट किया जाता है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि ये फॉरेक्स ट्रेडिंग में भी वर्ल्ड वाइड यूज होने वाली currency है। अमेरिका की जीडीपी 22 ट्रिलियन डॉलर है और इस वक्त दुनिया में टोटल 2.26 ट्रिलियन डॉलर्स currency की सूरत में सर्कुलेट हो रहा है। यूएस डॉलर में सबसे बड़ा नोट 100 डॉलर्स का होता है और अगर 100 डॉलर्स को पाकिस्तानी currency में कन्वर्ट किया जाए तो ये पाकिस्तानी अट्ठाईस हजार रुपए से ज्यादा बनते हैं।
ब्रिटिश पाउंड दोस्तों यूके में यूज होने वाली currency को ब्रिटिश पाउंड या पाउंड स्टर्लिंग कहा जाता है। ये currency इतनी पुरानी है कि वर्ल्ड वार वन के ज़माने से यूज होती आ रही है। इसे दुनिया की सबसे ओल्डेस्ट सर्वाइविंग currency कहा जाता है। ब्रिटिश पाउंड की शॉर्ट फॉर्म जीबीपी है। आपको जानकर हैरानगी होगी कि जीबीपी में 50 से बड़ा कोई नोट नहीं है। इस currency में सिर्फ 5, 10, 20 और 50 के नोट्स मौजूद हैं। वेल ब्रिटिश पाउंड का शुमार दुनिया की स्ट्रॉन्गेस्ट currency में किया जाता है। अगर इसे पाकिस्तानी रुपीस के साथ कंपेयर किया जाए तो 100 जीबीपी पाकिस्तानी पैंतीस हजार आठ सौ रुपये बनते हैं। यूरो दोस्तों यूरो यूरोपियन यूनियन की ऑफिशियल currency है जो कि इस वक्त Germany, France, Italy, Spain, Portugal, Greek और बेल्जियम जैसे 27 ममालिक में यूज़ हो रही है। वैसे तो यूरो को 1999 में बनाया गया था, लेकिन उस वक्त ये सिर्फ एक इलेक्ट्रॉनिक currency थी और इसे बैंक्स में अकाउंटिंग वगैरह के लिए यूज़ किया जाता था। फिर तीन साल बाद 2001 में जर्मनी ने पहली मरतबा यूरो नोट्स बनाना स्टार्ट किए और इस तरह ये वर्चुअल से फिजिकल currency बन गई थी। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि यूरोप से बाहर भी तकरीबन 25 ममालिक इस वक्त यूरो currency यूज कर रहे हैं। ये डॉलर के बाद दुनिया की सेकंड मोस्ट रिजर्व currency मानी जाती है। इसमें पाँच से लेकर 500 तक के नोट्स बनाए जाते हैं। आपको जानकर हैरानगी होगी कि इन नोट्स को कॉटन फाइबर से बनाया जाता है जो कि एक बहुत ही एक्सपेंसिव मटेरियल होता है। अगर आप 100 यूरो को पाकिस्तानी पैसों में कन्वर्ट करेंगे तो ये इकतीस हजार दो सौ सत्तर रुपये बनते हैं।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो दी Haider TV पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।